सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. This is Directorate of Education GNCT of Delhi's worksheet, worksheet number 27, and it is only for class 6 students. It has taken from the subject English and we will learn and understand the topic. अभी नहीं बताऊंगा, बाद में। सो, आज का जो टॉपिक है वो पहले हम कुछ एक एक्टिविटी कर लें। So please look at the pictures given below and read carefully the sentences. So now let's start and understand with me. Here are some pictures given. This, this is Radha. She is a girl. ये राधा है, यह एक लड़की है। Now the second picture. These are Ram and Shyam. They are boys. यानी ये राम और श्याम हैं, ये लड़के हैं। Now the next picture is this is a dog. यह एक डॉग है। It is brown. यह ब्राउन है यानी भूरे रंग का है। सो, आपने यहाँ पर देखा कि कुछ वर्ड्स को अंडरलाइन कर रखा है, जैसे फर्स्ट सेंटेंस में शी है, सेकंड सेंटेंस में दे है एंड थर्ड सेंटेंस में इट है। तो ये जो she, they and it है, देखिए she, they and it are words we use in place of nouns. Nouns तो जानते हैं ना, नाउन क्या होता है? Noun is the naming word, जो किसी का नाम बताएं, किसी पर्टिकुलर चीज के बारे में बताएं, जैसे कोई प्लेस, कोई पर्सन या फिर या कोई थिंग या एनिमल, ये तो नाउन होते हैं। And the words we use in place of nouns are called pronouns. So this is also the topic of our worksheet. आज की हमारी जो worksheet का टॉपिक भी यही है, pronouns, यानी जो वर्ड्स हम नाउन के प्लेस पर यूज करते हैं। अब बार-बार, जैसे फर्स्ट सेंटेंस में this is Radha, Radha is a girl, Radha is a good girl, बार-बार हम राधा का नाम यूज नहीं करते हैं, एक बार यूज करते हैं और फिर बाद में उसके लिए हम लगा देते हैं कि वह एक लड़की है, वह अच्छी लड़की है, वह काम करती है, तो शी लगा देते हैं। तो जहाँ जब पहले तो सबसे पहले सेंटेंस में हमने राधा लगाया, फिर बार-बार उसका नाम ना लिख के उसकी जगह हमने शी लगाया। तो ये जो शी है ये इसको हम प्रोनाउन कहते हैं और हिंदी में हम इसे सर्वनाम भी कहते हैं।
So now you can understand कि जो वर्ड्स हम नाउन के प्लेस पे यूज करते हैं उन्हें हम pronouns कहते हैं। Words we use in place of nouns are called pronouns. अब आपको समझ में आया, जैसे सेकंड सेंटेंस में दे है, क्योंकि राम और श्याम बार बार यूज नहीं कर रहे तो वो दे हम यूज कर रहे हैं। सम अदर एग्जाम्पल्स आर, देखिए अब वन के लिए हम नाउन के प्लेस पर कौन से वर्ड यूज करते हैं। कोई अगर वन थिंग हो तो जैसे आई एंड मी, ये वन पर्सन के लिए। यू, ये भी वन पर्सन के लिए, यू आर अ बॉय या I am a boy. He, he is a man या, अ, हिम यूज करते हैं। ये सारे किसी वन पर्सन के लिए हम यूज कर रहे हैं। शी और हर एंड इट, ये क्या है, वन पर्सन के लिए जब हम नाउन के प्लेस पर जो वर्ड यूज करते हैं वो हम ये वाले यूज करते हैं। और जब मोर देन वन होता है यानी वन से ज्यादा, तो हम नाउन के प्लेस पर वी या अस यूज करते हैं। वी मतलब हम, यू, देखिए यू तो चाहे आप एक व्यक्ति के लिए यूज करो चाहे, अ, और जो अगर दो भी होंगे तो हम उनके लिए वैसे दो, अ, दे यूज करते हैं, लेकिन हम मोर देन वन भी यू ही यूज करते हैं। फिर है दे और देम। जब दो, अ, दो से ज़्यादा दो लोग होते हैं या एक से ज़्यादा लोग होते हैं तो हम उनके लिए दे या देम यूज करते हैं in place of noun. They and these, जैसे हम बोलते हैं ना, एक तो हम बोलते हैं यह, यह एक कुत्ता है, यानी एक के बारे में बोल रहे हैं, और फिर हम बोलते हैं ये कुत्ते हैं या ये बिल्लियाँ हैं, तो हम दीज यूज करते हैं। तो इस तरह से जब हम नाउन के प्लेस पर जो वर्ड यूज करते हैं उन्हें हम pronouns कहते हैं। So the pronouns are words that can be used in place of common nouns or proper nouns to avoid repetition of the nouns. तो देखिए pronouns वो वर्ड्स होते हैं जो कि किसी कॉमन नाउन या प्रॉपर नाउन, जो भी जिस तरह का भी नाउन है, कॉमन नाउन है या प्रॉपर नाउन है, उनको बार-बार रिपीट करने के बजाय जो हम वर्ड यूज करते हैं उन वर्ड्स को हम pronouns कहते हैं। हिंदी में सर्वनाम, इंग्लिश में pronouns कहते हैं। For example, Sheena saw Jiya and greeted. Sheena ने जिया को देखा और उसको ग्रीट किया यानी हेलो कहा। तो अब क्या होगा, Sheena saw Jiya and greeted her. अब बार-बार हम जिया, उसने जिया को देखा और ग्रीटेड जिया कहा, किया, यही वाला सेंटेंस दोबारा लिखें, बार-बार जिया का नाम लिखें, नहीं। सेकेंड टाइम हम उसको रिपीट ना करके जिया की जगह, क्योंकि जिया एक लड़की है तो हम उसके लिए हर लिखेंगे। याद रहेगा, बॉयज के लिए ही और हिम यूज किया जाता है और गर्ल्स के लिए शी और हर यूज किया जाता है।
Now the question number one, circle the correct pronoun. अब आपको नीचे सेंटेंस में करेक्ट प्रोनाउन को सर्कल करना है। जैसे फर्स्ट सेंटेंस इज ही या फिर शी इज माई ब्रदर, तो ब्रदर है यानी लड़का है, तो हम क्या यूज करेंगे? ही यूज करेंगे, शी यूज करेंगे? हम यूज करेंगे ही। सेकंड इज दीज और फिर इट आर एप्पल, बहुत सारे एप्पल्स हैं, इट तो एक के लिए यूज किया जाता है, दीज मतलब बहुत सारों के लिए, तो दोनों में से कौन सा यूज होगा? These, these are apples. Third is it या फिर she is a ball, ball लड़की होती है या इट, यानी इट हम नॉन लिविंग थिंग्स के लिए यूज करते हैं जिनमें जान नहीं होती है या एनिमल्स के लिए यूज करते हैं, तो इसमें आएगा it is a ball. Then है कि डी पार्ट इज दे और I are going to the market, मैं मार्केट जा रहे हैं या वे मार्केट जा रहे हैं, तो क्या यूज करेंगे, दे या आई? तो यानी एक से ज्यादा जने हैं तो हम यूज करेंगे दे। फिर है दिस इज माई रैबिट या दीज इज माई रैबिट, यानी इसका दिस का मतलब होता है यह मेरा रैबिट है या दीज ये मेरे रैबिट हैं, ये मेरा, ये मेरे रैबिट हैं। तो बताइए दोनों में से क्या, रैबिट तो एक ही है ना, तो इसका मतलब हम दिस यूज करेंगे। अगर रैबिट्स होता तो हम दीज यूज करते। And the last is mister Ravi teaches he science, क्या ये सही है या टीचेस अस साइंस, यानी मिस्टर रवि हमें साइंस पढ़ाते हैं, तो ही आएगा या अस आएगा? अस आएगा। अस का मतलब हमें, मोर देन वन, तो Ravi, mister Ravi teaches us science, यानी मिस्टर रवि हमें साइंस पढ़ाते हैं। Now the second question, question number two, use the correct pronouns to complete the sentence. अब आपको करेक्ट नाउन का यूज करते हुए, प्रोनाउन का यूज करते हुए अपने सेंटेंस को कंप्लीट करना है। तो देखिए first sentence is Suman played the sitar, यानी सुमन एक लड़की है, ध्यान रखिएगा। तो क्या आएगा, शी आएगा, इट आएगा या they is very good at it, यानी वो इसमें बहुत अच्छी है। तो क्या यूज करेंगे, शी, क्योंकि सुमन एक लड़की है। तो प्रोनाउन अब सुमन की जगह क्या बन जाएगा, नाउन, नाउन है सुमन और उसकी जगह प्रोनाउन क्या यूज होगा, शी। फिर second is Annie polished shoes, her आएगा, हिज आएगा या इट आएगा? इसमें हर आएगा क्योंकि हम लड़कियों के लिए शी और हर का यूज करते हैं। देन आगे क्या आएगा, इसको आगे कंप्लीट करेंगे, dash also wash the dishes, तो वो, अ, साथ में बर्तन भी साफ करती है, तो ही आएगा, दे आएगा या शी आएगा? शी ही आएगा क्योंकि हम उसी के बारे में बात कर रहे हैं। यानी एनी जो है अपने शूज को पॉलिश करती है और साथ में वो अपने बर्तनों को साफ भी करती है। Dhruv and Ramesh are good friends, Dhruv और रमेश गुड फ्रेंड्स हैं, यानी दो जने हैं, तो क्या यूज होगा, ही, दे या दिस?
दे यूज होगा। They are in class six, वो क्लास सिक्स में पढ़ते हैं। Now D is Radhika won the race because, Radhika ने रेस जीती क्योंकि, क्या यूज होगा राधिका की जगह? राधिका लड़की है तो she, she was the fastest, क्योंकि वो सबसे तेज थी। Now sentence number E, Ali's house is far away from the school. Ali का हाउस स्कूल से दूर है, तो अली कौन है? लड़का है, तो हम क्या यूज करेंगे आप बताइए? हम यूज करेंगे ही, शी या it. He, he uses a bicycle और cycle to reach the school every day. तो वह साइकिल को यूज करता है स्कूल पहुंचने के लिए। तो हर रोज वह साइकिल को यूज करता है स्कूल पहुंचने के लिए क्योंकि उसका घर बहुत दूर है। Now the last sentence is the children played in the playground. बच्चे पार्क में खेल रहे थे। चिल्ड्रन यानी बहुत सारे हैं ना, तो क्या यूज करेंगे आप बताइए? हम यूज करेंगे दे, ही या शी, हम यूज करेंगे they. They were very happy, वे, वे बहुत खुश थे। दे का मतलब होता है हिंदी में वे, ठीक है, और ही या शी का मतलब वह, ही मतलब वह लड़का और शी मतलब वह लड़की। So what we learn today, the words which we use in place of noun are called pronouns. यानी वो वर्ड्स जो हम नाउन की जगह यूज करते हैं उन्हें हम pronouns कहते हैं। So now that's all for this worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ पढ़ते रहिए। और if you want to defeat coronavirus, then keep maintaining physical distance of 6 feet or 2 yards and please wear a mask, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। Thank you very much.